नमस्कार, मैं हूं श्वेता झा और आप देख रहे हैं आज तक। मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर जी हां Parambir Singh के गायब हो जाने से मुंबई में हड़कंप मच गया है। Parambir Singh को इस वक्त शिद्दत से ढूंढा जा रहा है, लेकिन उनका कोई सुराग नहीं मिल रहा है। कहा जा रहा है कि मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर चुपके से विदेश फरार हो गए हैं। ऐसे में महाराष्ट्र की सियासत में एक बड़ी रार छिड़ गई है। Parambir Singh भागे हैं या फिर उन्हें भगाया गया है।
मुंबई के पुलिस कमिश्नर अचानक से कहां गायब हो गए?
ना राज्य सरकार को पता है, ना ही सेंटर को पता है, ना ही स्टेट कमीशन को पता है और ना ही एन आई ए को कोई खबर है। अगर ऐसा है तो फिर Parambir Singh आखिर हैं तो हैं कहां?
मुंबई कमिश्नर Parambir Singh खुद भागे हैं या उन्हें भगाया गया है?
सर, Parambir Singh यांच्याबाबत चर्चा झाली का आता लगेच?
क्या Parambir Singh के भागने में केंद्र सरकार ने मदद की है? परमबीर के गायब होने से महाराष्ट्र की सियासत में खलबली क्यों मची है? कौन कौन से केस में पूर्व कमिश्नर Parambir Singh की अहम भूमिका है? क्या Parambir Singh से कोई बहुत बड़ा सुराग मिलने वाला था? Parambir Singh देश में ही छुपे हैं या विदेश भाग चुके हैं?
परमबीर के विदेश भागने की खबरों ने ऐसी खलबली मचाई है कि उन्हें तलाशने के लिए छापेमारी शुरू हो गई है। उनके जितने भी कनेक्शन हैं सबसे पूछा जा रहा है। दरअसल वो कई बड़े केस के अहम किरदार हैं। ऐसे में उनके गायब होने पर सवाल उठने लगे हैं। सवाल है कि अब आगे क्या, उन पर क्या कार्रवाई होगी। ये खबर आपको दिखाएंगे, लेकिन इस बीच सीधे आपको हम लद्दाख लिए चलते हैं, जहां पर सेनाध्यक्ष इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं।
जैसा आपने कहा कि हम हमेशा लिहाजा करते हैं कि स्थिति क्या है और और क्या हमें करना चाहिए।
और पिछले एक साल से हम लगातार बातचीत में हैं और मेरा हमेशा यही कहना रहा है कि जो भी मसले हैं वो बातचीत के ज़रिए वो हम उसका हल निकाल सकते हैं और इसीलिए हमारे लगातार हर लेवल पर बातचीत होती रहती है, ब्रिगेड कमांडर लेवल पर भी, डिविजनल कमांडर के लेवल पर भी और जो हाईएस्ट मिलिट्री लेवल है और कोर कमांडर लेवल, जहाँ तक अभी बारह राउंड टॉक के हो चुके हैं और हमें उम्मीद है कि तेरहवां राउंड जो है वो अक्टूबर इसी महीने में जल्दी ही हो जाएगा। और हर राउंड जो होता है उसमें हमेशा बात आगे बढ़ती रहती है और ऐसे करते करते फिर जो है मसला है जो है वो हल हो जाता है। तो हमें पूरी उम्मीद है कि जो अभी भी जो पॉइंट बाकी हैं उसके ऊपर भी कोई नतीजा जल्दी ही निकलेगा।
जनरल साहब, लेकिन हम चाइना की तरफ देखें, जो तैयारियां उनकी हैं वो लगातार बढ़ती हुई दिख रही हैं। हम अपनी तैयारियों को देखें, यहाँ पर पिछले एक साल से के दौरान किस तरह की हमने तैयारी अपनी मजबूत की है, किस तरह के इक्विपमेंट हमने देखा, के नाइन वज्र तोप को भी यहाँ पर तैनात किया गया। अपनी तैयारियों को सेना ने किस तरह से मजबूत किया है?
चाइना ने अपने तरफ, एल ए सी के अपने तरफ काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर पैदा किया है और ये लाजमी है कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर ज़्यादा ट्रूप्स को तैनात करने के लिए ही है और ये हमें लगातार हमारे इसके ऊपर नज़र है और उसको देखते हुए हम भी उतने ही कदम उठा रहे हैं जिससे कि हम उनका ठीक तरीके से जवाब दे पाए। और पिछले एक साल में हमारे तरफ ईस्टर्न लद्दाख में इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत बढ़ोतरी हुई है। उसी तरह जो आधुनिक हथियार हैं वो भी हमने यहाँ पर इंडक्ट किए हैं और मैं समझता हूँ कि हमारा जो फोर्स पोजीशन है वो बहुत ही मजबूत है और जो भी चुनौती है उसका हम सामना करने के लिए तैयार हैं।
हमने पहली बार देखा कि बोफोर्स के बाद लंबे इंतजार के बाद एक स्वदेशी गन के नाइन वज्र की रेजिमेंट यहाँ पर तैनात की, उससे कितना फ़ायदा और उसके पीछे क्या सोच थी आपकी कि उसको यहाँ पर जल्द से जल्द तैनात किया गया, क्योंकि रिकॉर्ड टाइम पर आपने उसको यहाँ पर तैनात किया है, और किस तरह की गन है?
जो के नाइन गन है वो एक सेल्फ प्रोपेल्ड गन है, मीडियम गन, और ये जो है हम अपने जो आर्मर्ड फॉर्मेशन है जो अमूमन प्लेन्स के एरिया में, डेजर्ट के एरिया में तैनात होती हैं, उनके लिए थी। लेकिन जब हमने देखा कि यहाँ पर भी हमें और गन्स की ज़रूरत है तो हमने ये सोचा, और गन्स की भी ज़रूरत है और जो मोबिलिटी है, क्योंकि के नाइन जो है एक सेल्फ प्रोपेल्ड गन है, तो हमने सोचा कि क्यों नहीं हम इसको भी इधर एक बार ट्राई कर लें। तो पहले हमने दो तीन गन भेजे और उसके ऊपर फील्ड ट्रायल किए और हमने देखा कि ये भी इस यहाँ पर कामयाब हो सकती हैं। कुछ मॉडिफिकेशन करने पड़े हाई एल्टीट्यूड को देखते हुए, सर्दी को देखते हुए, लेकिन जो मैन्युफैक्चरर है वो ईम है, उन्होंने इन सिटू इधर ही आकर ये छोटे मोटे जो मॉडिफिकेशन करने थे वो किए। फिर हमने इसका फायरिंग भी किया, उसमें भी बहुत अच्छे नतीजे निकले। और ये सब देखते हुए फिर हमने ये फैसला किया कि इस गन को भी लद्दाख में तैनात की जाए।
सर, लद्दाख के अलावा एक दूसरा फ्रंट जो पाकिस्तान के साथ हमारा है, वहाँ पर सीज फायर का समझौता दोनों देशों के बीच हुआ था, लेकिन हमने देखा कि पिछले हफ्ते भर के दौरान से कश्मीर में एक बार फिर से घुसपैठ की कोशिशें हुई हैं जिसको सेना ने नाकाम किया है। आपको लगता है कि क्या दोबारा से पाकिस्तानी सेना आतंकियों को घुसपैठ की में मदद कर रही है, क्योंकि सर्दियां शुरू होने वाली हैं, उससे पहले ऐसी कोशिशें हो रही हैं?
जो सीज़ फायर समझौता हुआ था फरवरी के महीने में, उसके बाद जो अगले तीन चार महीने थे, जून के आखिर जुलाई तक, ये समझौता बहुत ही अच्छा रहा और कोई सीज़ फायर वायलेशन भी नहीं था, ना कोई घुसपैठ की कोई कोशिश रही। लेकिन हमें देखने में आया कि पिछले दो महीने में ये फिर से थोड़ा बढ़ रहा है और हम इन कोशिशों को हम नाकामयाब कर पाए हैं। लेकिन ये ज़रूर है कि इस किस्म की जो कार्रवाई है वो बिना लोकल सपोर्ट के और बिना पाकिस्तानी आर्मी के नॉलेज से ऐसे नहीं हो सकता। इसके अलावा पिछले हफ्ते दस दिन में दो सीज़ फायर वायलेशन भी हुए हैं। इसके ऊपर हमने लोकल लेवल पे भी और जो डी जी एम ओ level पर टॉक्स होते हैं, हर लेवल पर हमने इसके ऊपर इनको बताया कि ऐसे कार्रवाई वो ना करें जिससे कि जो समझौता है उस पर कोई असर हो। और लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि ऐसे जो भी कार्रवाई है वो बगैर पाकिस्तानी आर्मी के नॉलेज के नहीं हो सकती।
सर, एक आखिरी सवाल, अफगानिस्तान के जो हालात हैं उसको खास तौर से सेना कश्मीर के सिलसिले में किस तरह से देखती है, कैसे अगर वहाँ से चाहे हथियार हों चाहे वो आतंकी हैं, वो कश्मीर में उनका किस तरह से पाकिस्तानी सेना इस्तेमाल कर सकती है, उस पर किस तरह की नज़र सेना रख रही है?
जो अफगानिस्तान अफगानिस्तान में जो स्थिति है उसके ऊपर हमारी लगातार नज़र है और उसके हमारे ऊपर क्या असर हो सकता है उसका भी हम हमेशा अंदाज़ा लगा रहे हैं। मैं सोचता हूँ कि अभी थोड़ा जल्दी है इसके ऊपर खास कोई बात बताना, तो नज़र रखे रहे हम रखे रहेंगे। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि जो भी हो, जो भी चुनौती हो, उसके लिए हम तैयार हैं।
बहुत धन्यवाद। सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे का कहना है कि खासतौर से अगर चीन के साथ लद्दाख के हालात की बात की जाए तो बातचीत के जरिए सुलझाने की कोशिशें हैं और उसमें काफ़ी कामयाबी भी मिली है। लेकिन जहां तक सेना का सवाल है, इंफ्रास्ट्रक्चर का सवाल है, तैयारी का सवाल है, उसमें भारतीय सेना पूरी तरह से मुस्तैद है। कैमरामैन अनिल जायसवाल के साथ मंजीत नेगी, लेह, आज तक।
तो इस वक्त की बड़ी खबर, आर्मी चीफ को आपने सुना, उन्होंने जो बड़ी बातें कही है, पिछले एक साल से चीन से बातचीत चल रही है। एम एम नरवणे ने ये बातचीत खुद की है आज तक के साथ और उन्होंने बताया बातचीत से मसले का हल निकाल सकते हैं। अठारह राउंड की बातचीत हो चुकी है, लगातार चीन से संपर्क किया जा रहा है, बातचीत हो रही है, पिछले एक साल से लगातार बातचीत चल रही है और बातचीत से ही मसले का अभी तक हल निकलता रहा है। आगे भी यही उम्मीद है कि बातचीत से ही किसी भी तरह के मसले का हल निकलेगा। इस बीच उन्होंने बताया कि हमारी सेना पूरी तरह से तैयार है किसी भी तरह से स्थिति को संभालने के लिए, किसी भी तरह की स्थिति से निपटने के लिए। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान पर ही भी नजर हमारी बनी हुई है। वैसे भी पूरा विश्व इस वक्त वेट एंड वॉच की स्थिति में है और खास करके भारत भी इस पूरे मसले को लेकर, खास करके अफगानिस्तान के मसले को लेकर वेट एंड वॉच की स्थिति में है। पाक ने सीज फायर का उल्लंघन किया है। एम एम नरवणे ने यह भी कहा कि पिछले कुछ दिनों में पाकिस्तान ने सीज फायर का उल्लंघन किया है। अफगानिस्तान पर भी हमारी नजरें बनी हुई है। हम रुकेंगे यहां पर एक छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहे हमारे साथ, देखते रहिए आज तक। और सेना प्रमुख एम एम नरवणे लद्दाख दौरे पर हैं। आज तक ने उनसे खास बातचीत की, क्या, क्या कुछ कहा उन्होंने, सुनिए।
अभी जो एल ए सी के ऊपर सिचुएशन है वो नियंत्रण में है और जैसे आपने कहा कि हम हमेशा लिहाजा करते हैं कि स्थिति क्या है और और क्या हमें करना चाहिए, और पिछले एक साल से हम लगातार बातचीत में हैं और मेरा हमेशा यही कहना रहा है कि जो भी मसले हैं वो बातचीत के ज़रिए वो हम उसका हल निकाल सकते हैं और इसीलिए हमारे लगातार हर लेवल पर बातचीत होती रहती है, ब्रिगेड कमांडर लेवल पर भी, डिविजनल कमांडर के लेवल पर भी, और जो हाईएस्ट मिलिट्री लेवल है कोर कमांडर लेवल, जहाँ तक अभी बारह राउंड टॉक के हो चुके हैं और हमें उम्मीद है कि तेरहवां राउंड जो है वो अक्टूबर इसी महीने में जल्दी ही हो जाएगा। और हर राउंड जो होता है उसमें हमेशा बात आगे बढ़ती रहती है और ऐसे करते करते फिर जो मसला है जो है वो हल हो जाता है। तो हमें पूरी उम्मीद है कि जो अभी भी जो पॉइंट बाकी हैं उसके ऊपर भी कोई नतीजा जल्दी ही निकलेगा।
जनरल साहब, लेकिन हम चाइना की तरफ देखें, जो तैयारियां उनकी हैं वो लगातार बढ़ती हुई दिख रही हैं। हम अपनी तैयारियों को देखें, यहाँ पर पिछले एक साल से के दौरान किस तरह की हमने तैयारी अपनी मजबूत की है, किस तरह के इक्विपमेंट हमने देखा, के नाइन वज्र तोप को भी यहाँ पर तैनात किया गया। अपनी तैयारियों को सेना ने किस तरह से मजबूत किया है?
चाइना ने अपने तरफ, एल ए सी के अपने तरफ काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर पैदा किया है और ये लाजमी है कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर ज़्यादा ट्रूप्स को तैनात करने के लिए ही है और ये हम लगातार हमारे इसके ऊपर नज़र है और उसको देखते हुए हम भी उतने ही कदम उठा रहे हैं जिससे कि हम उनका ठीक तरीके से जवाब दे पाए।
और लद्दाख से सीधे जुड़े हैं हमारे संवाददाता मंजीत नेगी। मंजीत, अब से थोड़ी देर पहले आपने सेनाध्यक्ष से बातचीत की, आर्मी चीफ से बातचीत की, उसमें कई बातें तो हमें पता चली, लेकिन इस वक्त आप वहां पर खुद लोकेशन पर आप वहां पर मौजूद हैं जमीन पर, ये बताइए कि हम भी वहां पर जान रहे हैं कि चीन की तरफ से मूवमेंट बढ़ी है, ऐसे में जमीनी स्तर पर भारत की तरफ से क्या कुछ तैयारियां की जा रही है, बताएं।
श्वेता, सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे दो दिन के दौरे पर थे। उन्होंने रेजांगला और फॉरवर्ड पोस्ट पर जाकर सेना की तैयारियों का जायजा लिया। एक बड़ी तैयारी के के बारे में बताना चाहूँगा, के नाइन वज्र तोप जो बोफोर्स के बाद भारतीय सेना को तोप की जरूरत थी, उस तोप को यहाँ बारह हज़ार से लेकर सोलह हज़ार की फीट की ऊंचाई पर तैनात किया किया गया है। उसकी एक रेजिमेंट को यहाँ पर तैनात किया है और सैनिकों को चाहे रहने की हम बात करें, उनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर का भी यहाँ पर सेना प्रमुख ने जायजा लिया। और जब ये जो सवाल उनसे मैंने पूछा कि क्योंकि भले ही चीन के साथ अब ज़्यादातर इलाकों से विवाद सुलझ गया हो, कुछ इलाके बचे हैं, खासतौर से जो गोगरा का इलाका है वहाँ पर बातचीत होनी है, लेकिन चीन अपनी तैयारियों में कोई कसर नहीं छोड़ रहा है। तो उस पर भी सेना प्रमुख ने साफ तौर पर कहा कि हमारी जो तैयारी है, चाहे सैनिकों के, के स्तर पर हो, हथियारों के स्तर पर हो, हम उसमें कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं। और इसीलिए पिछले डेढ़ एक साल से ज़्यादा वक्त के दौरान सेना में यहाँ पर कोई कटौती नहीं की गई, हथियारों की तैनाती को बढ़ाया गया है। जिस तरह से के नाइन वज्र जैसी तोप जो अभी सौ तोप भारतीय सेना को मिली है, उनकी पहली रेजिमेंट यहाँ पर तैनात की गई है। और खुद सेना प्रमुख लगातार लेह का दौरा करते रहते हैं और उन्होंने ये भी कहा कि अब जो अगले अगले दौर की बातचीत होनी है, तेरहवें दौर की, उसमें बातचीत के जरिए जो इलाके बचे हुए हैं वहां पर भी दोनों सेनाओं के अपने इलाकों में वापसी हो जाएगी। लेकिन भारतीय सेना अपनी तैयारियों में कहीं कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मंजीत तमाम जानकारी के लिए। हम रुकेंगे यहां पर एक छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहे हमारे साथ, देखते रहिए आज तक।